तो आई दोस्तो नमस्कार आज का टॉपिक है जो की मैलाओं में बहुत जादा यह देखने को मिलता है जिसको कहते हैं वलकी उट्रस यानि की बच्चेदानी की सूजन तो आईए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि क्या होता है वलकी उट्रस क्या है इसके लच्छड क् सकता है इसके साथ ही हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि इलेक्ट्रोहुमियोपैथी दवाओं द्वारा इसको कैसे सहीच किया जा सकता है बच्चेदानी की सूजन को बैग्यानिक भासा में वलकी उट्रस के नाम से जाना जाता है हम लोग इसे सामान ना भासा में बच्चे दानी की सूजन के नाम से भी इसको जानते हैं। बच्चे दानी की सूजन को इंडो मैटराइटिस के साथ भी जोड़का देखा जाता है। जो बच्चे दानी की सूजन बल्की उटस के कारण मेलाओं का प्रग्नेंसी प्लानिंग में बहुत सारी दिक्तों का सामना करना पड़ता है बल्की उटस एक ऐसी समस्या है जो की मेलाओं में इन्फर्टलिटी यानि की बांजपन को भी बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है मेलाओं के उटस का साइज नासपाती के एक आकार के जितना होता है लेकिन मेलाओं के जो गर्भासे में गरवावस्ता के समय ये दोरान ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है परन्तु सामान नवस्ता में अगर यूटस के आकार में ब्रद्धी हो जाए तो ये एक बहुत बारा रोग का कारण हो सकता है तो इसके लिए मैलाओं को इसको नरंदाज बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और इसका समय पर उप्चार कराना चाहिए तो आईए जानते हैं कि वलकी यूट्रस यानि कि बचे रानी की सुजन क्या होती है मैलाओं का यूट्रस एक प्रजिनन अंग है जिसका मुखकारण प्रग्नेंशी की दोरान भुरूल की जो भुरूल होता है उसको पोशड यानि पोशड करना गर्वा वश्ता में सुजन करना ध्यान रखना होता है यदि इस समस्या का समय पर निदान नहीं किया जाता तो ये एक गम्भीर रूप का रूप ले लेती है तो आईए जानते हैं कि इसके वलकी उट्रस यानि कि बच्चे दानी की सुजन के क्या कॉमन लखचड है बच्चे दानी में होने पर गरभासे में कुछ ऐसे लक्षव मैसूस होते हैं जिनके द्वारा हमारा सरीव हमें संकेत देने लगता है जैसे कि अन्यमित महावारी हैं, अर्थात समय पर पीरिट का ना आना है, इसमें क्या होता है कि पीरिट कभी आंगे कभी बात में आने लगते हैं, पेल्विक एरिया में सूजन और एंटन यानी पेट के जो निचला हिस्सा होता है, उसमें दर्द और एंटन और सूजन होने लगती है, पेरों एवन पुडलियों में भी साथ साथ में दर्द की शमस्या देखने को मिलती है, कमर पीट में दर्द या कि बातम होता है, पेट की निछले भाग का जो बजन हो भी अचनअग वढ़ने लगता है, मुह में छाले मुह से या फिर जो चेहरा होता है उसमें कभी दो भी बाल भी उगने लगते हैं और ऐसी महला जिसको वलकी उटस है उसका पाचन तंतर भी खराब रहता है या इसकी जो भी समस्या है उसे वो हमेशा परिशान रहती है तो आईए जानते हैं कि वलकी उटस के क्या कारण है आज कल जो महलाएं हैं आज के समय में जो उनकी जीवन सहली है वो बहुत ही जीवन सहली बदली हुई है आज कल की जो मेलाएं वो क्या करती है कि ओफिस या फिर घर में भी बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहनती है और अपनी डाइट को समय पर नहीं लेती है या फिर कभी-कभी अधिक भूक लगने पर बहुत ज़्यादा खाना खा जाती है जिससे भी वलकी उटर जैसी समस्या उत्पन होने लगती है इसके साथ साथ भी स्वास्त एवन प्रजनन से सम्मंदेत भी बहुत सारी समस्याओं से घर जाती है महलाओं का जो लाइफ इस्टाल का पूरी तरह से जो गतहीन होना है और जो सरीर कार नहीं कर पाता है ऐसे में उनके पेट में भी दिक्कत होने लगती है लिवर में भी दिक्कत की समस्या होती है साथ साथ में कबज की भी परिशानी होती है और वलकी उटर जैसी दिक्कतों का भी उनको शामना करना पड़ता है और infertility यानि की बांजपन जैसी भी खतरनाक समस्याओं से उनको अवगत होना पड़ता है तो इसके अलाबा हम आईए हम जानते हैं कि जो उसमें मुख हैं जैसे की ovarian sit जब मैलाओं में ovarian sit बनने लगती है उस समय भी वलकी uterus की समस्या देखने को मिलती है कि जो पीसियौत बंद होने की और जाती ही जो बहते है या पीसियौड बंद होने की अभिदी से गुजती होती है जाकर जयाता है जो जाकर प्ड़ जाता है या पीसी ओडिया बहुत हुआद में भी यह समस्या बहुंच जादा देखने को मिलती है तो आये जानते हैं कि इसके साथ में चाहिए प्लकी उट्रस से पीडित है उसको खाने में फलदार सब्जियां लेनी चाहिए साथ में लिक्विट चीजों का भी बहुत ज्यादा सेवन करना चाहिए बच्यदानी की समस तो उसको रोजाना फलों का भी जूस लेना चाहिए पाइन एपल हुआ टमाटर हुआ शयो है चुकंदर गाजल इत्यादी का विरस अगर गिलास महला पीती है ना तो इससे भी बहुत जल्दी इसमें निजात मिल जाती है जिन में अब आई जानते हैं कि इलक्ट्रों में पै इसमें करना पड़ता है तो आई जानते हैं कि वच्चे दानी की सूजन यानि yotrys क्या एलाज है जिन मेब नोग को वच्चेww स्वस्तिय से सम्मंदित सभी समस्याओं का बहुत ही अच्छा उप्चार है इलेक्ट्रोमेपैथी उप्चार से बच्चे दानी की सूजन कम करने में बहुत ज्यादा मदद मिलती है और जो इलेक्ट्रोमेपैथी पूरी तरह नेचुरल है इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है और कि द्वारा किसी भी प्रकार की कोई भी सर्जरी की जगवत नहीं पड़ती है इलेक्ट्रोमेपैथी का जो होट कमप्रेस है इससे भी गरवासे से सम्मंदित सभी प्रकार के रोगों को धूर किया जा सकता है इलेक्ट्रोमेपैथी की कुछ ही दवाओं जैसे कि S2, C2, L1, जी आधी दवाएं साथ में कुछ पेटेंट सीरफ भी हैं जैसे की गायनी प्लास इनके प्रियोग करने से कुछ ही में इस समस्या से निजात पाई जा सकती है अगर आप भी चाहते हैं आप भी अगर इस किसी प्रकार की मल से पीड़ेता हैं तो आप भी संपर कर सकते हैं सा क्यात की अपर इस बीज़ेता हैं आपकतै दवश यग नि ही अपर किसी पिसमिए इस ब्राद हैं आपकाई ओी धिझेlor में इस दिस स किरेँ खाएं से फल्सकर हो अवदाश कहीं हैं जी व ख सबस्मिन थिभ्यकानि